फ्रांस और भारत के रिश्ते एक डील के बाद नई दिशा की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। पहले भारतीय वायुसेना ने अपने नए स्क्वाड्रन के लिए राफेल को चुना था, तो अब नौसेना ने भी राफेल को तरजीह दी है। नौसेना के कई अरब डॉलर के साथ 26 Rafale m की डील फ्रांस के साथ की थी कि इस डील के लिए उसने अमेरिकी जेट F-18 super hornet को रिजेक्ट किया है। नौसेना की तरफ से इस साल की शुरुआत में दोनों जेट्स का ट्रायल किया गया था। इस ट्रायल की एक विस्तृत रिपोर्ट भारत रक्षा मंत्रालय को सौंप दी गई है। दोनों फाइटर जेट्स को गोवा स्थित नौसेना के बेस INS हंसा पर टेस्ट किया गया था। सूत्रों की माने तो दसॉल्ट एविएशन के rafale m ने इस रेस में बाजी मारी है। नौसेना का मानना है कि राफेल उनकी जरूरतों को कई ज़्यादा बेहतरी से पूरा कर सकता है। नौसेना अपने बेड़े में पुराने पड़ चुके रूस के 43 फाइटर जेट्स MiG-29 को हटाना चाहता है। कई एयरक्राफ्ट का नाम नौसेना के दिमाग में था, लेकिन फाइनल rafale m और F-18 के बीच थी। फ्रेंच नेवी के पास इस समय 240 rafale m जेट्स हैं। इन जेट्स को दसॉल्ट ने साल 1986 से निर्मित करना शुरू किया था। दोनों ही जेट्स पहले ही एडवांस्ड एयरक्राफ्ट कैरियर पर तैनात हैं। ऐसे में दोनों जेट्स नौसेना के पास इस समय नया एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant है और पुराना INS Vikramaditya है।